अमिर्पूर के बाल स्कूल परिशर में आपदा को लेकर अधियापकों को प्रशिक्षन दिया जा रहा है प्रशिक्षन के दौरान आपदा आने पर किस तरह से बचा जाए और स्कूल में बच्चों को कैसे आपदा से निपटने के लिए तियार किया जाए इन सभी वीश्यों पर प्रशिक्षन दिया जा रहा है हमिरपुर के बाल विद्याले में चल रहे पांच दिवसी सेमिनार में प्रीतम चन ने बताया कि स्कूलों में बच्चे किसी भी परकार की छोटी मोटी आपता के दौरान आपता की शिकार हो जाते हैं और मकानों में फ़स जाते हैं इससे बचने के लिए उन्हेंने स्कूल के शिक्षकों के माध्यम से बच्चों को जाग रुप किया गया उन्होंने बताया कि किस प्रकार आपता की दौरान बीना घवराहट की बच्चों को विल्डिंग से बाहर निकालना है और किस प्रकार दुर्गटना में घायर हुए व्यक्ति को प्रात्मिक उपचार देना है ये छोटे-छोटे टिप्स उन्होंने आज ट्रेनिंग के दौरान बच्चों के दिए बाहर निकालना है याँ आपको मैं सेंस्टाइज करके ज्यादा पैनिक नी लेनी है ज्यादा उसमें गवरात नीशो करनी है अगर आपको रोड में कोई आदमी कैजिबिटी मिले जाता है एकसीडेंट तो आपने क्या करना उसको इमीजेट help करनी है और कैसे हल्प करने हैं, फस्टेट कैसे देने हैं, ये छोट-छोटी टाइम पीक्स हम यहां बता रहे हैं, डिफरेंट आर्पीस के माधिन से, और साथ में हुझे हैं कि कम्मुनिटी को भी अवेर करे हैं, उपरे बच्चों की जिन्दीगी भी बचा सके हम, ताकि हमारे हमिर्पूर और सुजानपूर बलॉग के, हाई स्कूल के और मिडल स्कूल के, ये लास्ट जो है, वो बच्चा हुआ है, सीनिर स्केंटर स्कूल की पहले हो चुकी है, और हाई स्कूल और मिडल स्कूल के जो है, वो पांच दिवसिया, ट्रेनिंग जो है, वो आपदा प्रवंधन के बारे में अबेयर किया जाए और आगे जैसे भूपन प्रकार के आप दाएं आते हैं तो अपने विद्यालिया में किस तरह से जो है वो मिदल स्कूल और हाइज स्कूल जो है अपने प्रवंधन कर सकते हैं